हेलो एवरीवन, मैं हूँ अल्पना। हमारे चैनल Alpana Maushmi में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ Masala Rice की रेसिपी। खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। इसमें मैंने एक छोटा सा ट्विस्ट डाला है, तो होप सो आपको ये रेसिपी बहुत ही पसंद आने वाली है। तो फिर चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। Masala Rice के लिए हमें चाहिए कुक्ड राइस। यह रेगुलर राइस है, आप चाहो तो लेफ्ट ओवर राइस का भी इस्तेमाल कर सकते हो इस रेसिपी में। कभी-कभी हम चावल बनाते हैं तो वह बच जाता है, तो आप उससे भी बना सकते हो। खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो ये हमारा रेगुलर राइस है, आप चाहो तो लॉन्ग ग्रेन राइस का भी इस्तेमाल कर सकते हो। यहाँ पे मैंने कुछ वेजी लिया है जिसे मैंने चॉप कर लिया है। प्याज, कैप्सिकम, गाजर, Beans, टमाटर, हरी मिर्च, धनिया पत्ती, मटर के दाने और ताज़ा दही। तो दही हमारे यहाँ पे ट्विस्ट है। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें बेल आइकन के साथ और लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। पैन में मैंने तेल डाल दिया है। तेल जैसे ही गर्म हो जाए इसी के साथ इसमें डालेंगे बटर। अगर आपके पास बटर नहीं हो तो कोई बात नहीं है, आप इसमें घी का भी इस्तेमाल कर सकते हो या फिर आप इसे ऑयल में ही बनाएं, बहुत ही टेस्टी बनता है। यहाँ पे लिया है मैंने जीरा और सरसों के दाने, दोनों लिया है मैंने आधी छोटी चम्मच। तो यहाँ पे हमारा जीरा और सरसों के दाने क्रैकल हो गया है, सौते हो गया है। इसमें जाएगा चुटकी भर हींग, बारीक कटा हुआ प्याज एक मीडियम साइज के। प्याज को हमें अच्छे से भूनना है जब तक इसका जो कलर है वो चेंज ना हो जाए। तो हमें पूरे प्रोसेस को मीडियम फ्लेम पे ही करने हैं जिससे हमारा सब्जी भी अच्छी तरह पक जाए। बारीक कटा हुआ हरी मिर्च, हरी मिर्च आप अपने स्वाद अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद हो तो एक से दो हरी मिर्च और बढ़ा दें। तो मैंने यहाँ पे दो हरी मिर्च का इस्तेमाल किया है। प्याज में देखिए बहुत ही बढ़िया सा कलर आ गया है, बिल्कुल परफेक्ट है ये। प्याज को हमें और ज़्यादा नहीं भूनना है। अदरक लहसुन का पेस्ट आधी छोटी चम्मच, या फिर आप अदरक लहसुन को कद्दूकस करके भी डाल सकते हो, बहुत ही टेस्टी लगता है। आप एक बार इसे ज़रूर बना कर देखें। टमाटर जिसे मैंने चॉप कर लिया है, तो यहाँ पे मैंने एक टमाटर का इस्तेमाल किया है। एक से ज़्यादा टमाटर ना डालें और टमाटर हमारा मीडियम साइज का होना चाहिए। अगर आप ज़्यादा टमाटर डाल देंगे तो खट्टा हो जाएगा, फिर बहुत अच्छा टेस्ट नहीं आएगा, फ्लेवर नहीं आएगा। मटर जिसे मैंने ब्लांच कर लिया है ताकि हल्का सा यह सॉफ्ट हो जाए।
तो मटर मैंने यहाँ पे सबसे पहले डाला है ताकि मटर हमारा अच्छी तरह पक जाए, बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए। अगर आप मटर लास्ट में डालोगे तो फिर मटर पकेगा नहीं और जो बाकी सब्जियाँ हैं वह पक जाएगी। गाजर तो मैंने यहाँ पे एक गाजर का इस्तेमाल किया है, जिसे मैंने इस तरह से डाइस कर लिया है। चॉप किए हुए Beans, आप इसमें और भी सब्जियों का इस्तेमाल कर सकते हो। सर्दी का मौसम है तो हमें ढेर सारी सब्जियाँ मिल जाती हैं अच्छी अच्छी सब्जियाँ मिलती हैं। कैप्सिकम, अगर आपके पास पनीर हो तो आप पनीर भी डालें, बहुत ही टेस्टी बनता है ये सब्जी। तो ये देखिए सब्जी हमारे यहाँ पे सौते हो गया है। इसमें जाएगा कुछ पाउडर मसाले। सबसे पहले इसमें मैंने डाला है हल्दी पाउडर एक चौथाई चम्मच। मसाले का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना है। धनिया पाउडर एक चौथाई चम्मच। Masala Rice है पर मसाले बहुत ही कम डालें। एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, तो यह कश्मीरी लाल मिर्च है सिर्फ कलर के लिए। और ये मैं डाल रही हूँ किचन किंग मसाला, तो ये लिया है मैंने एक तिहाई चम्मच। नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। मसाले को भून लेते हैं दो मिनट के लिए लो फ्लेम पे, जिससे कि जो सब्जी है वो भी सॉफ्ट हो जाएगा, हाफ कुक हो जाएगा। सब्जी को बहुत ज़्यादा कुक नहीं करना है, इसे हमें सेवेंटी परसेंट ही कुक करना है। तो इसे मैंने कवर कर दिया है दो मिनट के लिए और फ्लेम को बिल्कुल लो कर दे। तो ये देखिए सब्जी हमारा लगभग कुक हो गया है। इसे हमें सेवेंटी परसेंट ही कुक करना है। तो जितना हमें चाहिए था उतना आ गया है। अब इसके ऊपर से जाएगा दही। आप चाहो तो नमक को बाद में डाल सकते हो। दही डालने के बाद इसे एक बार मिक्स कर लेंगे। दही को हमें पकाना नहीं है, सिर्फ इसे हमें मिक्स ही करना है। अब मैंने फ्लेम को मीडियम कर दिया है। तो आप इसे इस तरह से से दो बार चला ज़रूर लें। कभी-कभी दही फट जाता है नमक डालने से, तो हमारा दही बिल्कुल सही है। अब इसमें जाएगा चावल, और चावल डालने के बाद एक बार इसे अच्छे से मिक्स करना है। आप इसे ओवर मिक्स ना करें, नहीं तो जो चावल के दाने हैं वो टूट जाएंगे। तो इसे बहुत ही हल्के हाथों से मिक्स करें इस तरह से, बड़े ही प्यार से। एक लाइक करना तो बनता है, लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। इसे कवर कर देते हैं दो मिनट के लिए और फ्लेम को मैंने यहाँ पे लो कर दिया है। चावल को हमें लो फ्लेम पे दो मिनट के लिए पकाना है ताकि बढ़िया सा फ्लेवर आ जाए सब्जियों का, दही का, मसालों का। ऊपर से जाएगा हरा धनिया जिसे मैंने बारीक काट लिया है और ये हमारा Masala Rice तैयार है। बहुत ही टेस्टी बना है और साथ ही साथ इसे बनाना भी आसान है, बहुत ही कम समय में बनकर तैयार हो जाता है। तो आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें।
तो ये देखिए, चावल हमारा बिल्कुल खिला खिला है, एक दूसरे से चिपका हुआ नहीं है। तो आप इसे गर्मा गर्म ही सर्व करें, ठंडा होने का वेट बिल्कुल भी ना करें। तो ये देखिए, बहुत ही मज़ेदार रेसिपी बना है। तो आप इस तरह से Masala Rice बनाकर देखिए, बहुत ही टेस्टी बनता है। इसे आप सर्व करें रायता के साथ या फिर किसी भी रसदार सब्ज़ी के साथ इसे सर्व करें, या फिर अगर सब्ज़ी रायता नहीं हो तो आप इसे ऐसे भी सर्व कर सकते हो, बहुत ही टेस्टी लगता है। होप सो आपको हमारे वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के साथ लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करें। आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye and take care.